और राश्रेबाल अधिकास सरक्षुन आयोग ने सभी राजियों और केंदर श्वासित प्रदेशों को पत्व लिख कर मदर्सा बोड को बंद करने की मांग की है आयोग का ये कहना है कि मदर्सों में पढ़ने वाले बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं मिल पा रही है NCPCR का ये भी कहना है कि मदर्से Right to Education Act के दारे में नहीं आते हैं ना तो मदर्सों में अनुभविश शिक्षक होते हैं ना ही बच्चों को पढ़ाने के लिए अच्छी विवस्था यहां पर की जाती है जिससे इन बच्चों को स्कूलों जैसी शिक्षा नहीं मिल पाती है NCPCR का ये भी कहना है कि मदर्सों में हिंदू बच्चे भी पढ़ रहे हैं जिनका इससे कोई लेना देना नहीं है NCPCR ने मदर्सों को मिले वाली सरकारी फंडिंग को भी रोकने की मांग की जो अपने परक्ष्व में डिफीट होगे है इन मदर्सा बोडों से अफलेटेट मदर्सों में लगभख सभी राज्यों में जहां ये बोड हं राइट टू एजुकिशन एक्ट के वाइलिटेड मैनेर में चलाय जा रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्शर नहीं हैं, टीचर्स नहीं हैं, कितावें नहीं हैं, और ट्रेंड टीचर्स के भाव में तो सब संभवी नहीं हैं, हमने बहुत डिटेल अध्यन किया हैं, यह आज भी मुश्किल 10% भाग को सर्व कर पा रहे हैं, असल में सवा करोड बच्चे उन मदर्सों में हैं, जिनका मदर्सा बूट से कोई वास्ता रहे हैं, तो जब मदर्सा बोड अपने परपस में फेल हो गए हैं, इडिया के साथ बनाय गये थी, उसको सर्व नहीं कर रहे हैं, मदर स्कूलों में पढ़ें, और ये भी सुनिश्चत करिए कि जितने हिंदू बच्चे वहां पर हैं, उन हिंदू बच्चों को मदर्सों से तत्काल निकाल की स्कूलों में डाला जाए हैं, श्यादव ने एंसी पीसी आर कि समांग को लेकर केंद सरकार पर तीखा हमला भी बोल सुनिया में मैसूस करना है कि भाती जंता पार्टी की जो भिद्वाब ये राजनीते वो छलने वाली नहीं कि भाती जंता पार्टी जंता पार्टी की आरी जिए भाती जारा जाए हैं, पार्टी की जो भाती हैं, बोलने लिए भाती हैं